नमस्कार बच्चों, जैसा कि पिछली कक्षा में आपने रीतिकालीन काव्य का अध्ययन किया, बीए भाग तृतीय में आपके पाठ्यक्रम में आधुनिक काव्य संकलन के नाम से जो पाठ्य पुस्तक लगाई गई है, इस पाठ्य पुस्तक में राष्ट्रीय कवि मैथिली शरण गुप्त से हम शुरुआत करते हैं। राष्ट्रीय कवि मैथिली शरण गुप्त का जन्म अठारह सौ छियासी में हुआ, चिरगांव झांसी, और ये द्विवेदी युग के लोकप्रिय तथा प्रतिनिधि कवि होने के साथ साथ खड़ी बोली को कविता की सरसता के अनुरूप ढालने का काम सबसे पहले इन्होंने ही किया। द्विवेदी युग के बारे में मैं आपको बताऊं कि हिंदी साहित्य के चतुर्थ काल, जिसे हम आधुनिक काल के नाम से जानते हैं, जिसकी समय सीमा आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने संवत 1900 से अब तक का जो समय बताया है, इस आधुनिक काल को हम मुख्य रूप से विभाजित करके देखते हैं तो सबसे पहले नाम आता है भारतेंदु काल का, जिसकी समय सीमा 1900 से, या अगर हम सन की बात करें तो अठारह सौ सत्तावन से 1900 तक का जो समय है उसे हम भारतेंदु युग के नाम से जानते हैं। आधुनिक काल का द्वितीय सोपान जिसे हम द्विवेदी युग के नाम से जानते हैं, जिसकी समय सीमा 1900 से 1915 तक मानी जाती है। आचार्य महावीर महावीर प्रसाद द्विवेदी के नैकट्य के कारण गुप्त जी ने सरस्वती पत्रिका में नियमित रूप से लिखना प्रारंभ किया और यहीं से हिंदी जगत का ध्यान उनकी भारत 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 भारती नामक रचना ने सर्वप्रथम आकृष्ट किया। मैथिली शरण गुप्त जी ने अपनी कविता में अपने राष्ट्र, अपनी मातृभूमि तथा अपनी मातृभूमि के प्रति गौरव की भावनाओं से ओतप्रोत कविताएं उन्होंने लिखी। गुप्त जी के काव्य में हमें भारतीय संस्कृति की प्राचीनता के अनुरूप पूज्य भाव भी हमें देखने को मिलते हैं।
महावीर महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के प्रति अपने श्रद्धा व्यक्त करते हुए स्वयं गुप्त जी ने लिखा है कि करते तुलसीदास भी कैसे मानस नाद, महावीर का यदि उन्हें मिलता नहीं प्रसाद। तो इस तरह से महावीर प्रसाद द्विवेदी मैथिलीशरण गुप्त जी के काव्य गुरु ठहरते हैं। मैथिलीशरण गुप्त जी की प्रमुख रचनाओं में हम भारत भारती, जयद्रथ वध, पंचवटी, झंकार, साकेत, यशोधरा, द्वापर, जय भारत, सिद्धराज, विष्णुप्रिया आदि उनके काव्य ग्रंथ हैं। इसके अलावा उन्होंने तिलोत्तमा, चंद्रहास तथा अनग नामक तीन नाटक भी मैथिलीशरण गुप्त जी ने लिखे। प्लासी का युद्ध, मेघनाथ वध इनके अनुदित काव्य हैं। यद्यपि भारत भारती की कविताओं ने उन्हें अपूर्व लोकप्रियता प्रदान की, किंतु साकेत नामक महाकाव्य ने उन्हें कीर्ति के शिखर पर पहुंचाया। यद्यपि साकेत जो इनका महाकाव्य है वो राम कथा पर आधारित है, तथापि उर्मिला जो लक्ष्मण की पत्नी है उर्मिला, उनके चरित्र को प्रथम बार उन्होंने इस काव्य में त्यागमयी नारी के रूप में चित्रित किया है। मैथिलीशरण गुप्त ने यशोधरा, विष्णुप्रिया आदि काव्यों में उन्होंने भारतीय समाज में उपेक्षित नारी पात्रों के चरित्र को गरिमा प्रदान की है।